नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें मध्य प्रदेश NHM community health officers MP CHO की POST के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। इसमें Nursing के क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे, साथ ही साथ जीके के क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाले हैं और इसके साथ साथ जो इमेज वाले सवाल आप लोगों से पूछे जाते हैं तो ये सवाल भी इसमें मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर लिए। दोस्तों ये थर्टी फोर नंबर का यहाँ पे पार्ट है, इससे पहले तैंतीस अलग अलग पार्ट यहाँ पे आ चुके हैं। MP CHO की परीक्षा में अगर आप लोग शामिल हो रहे हैं तो ये सभी पार्ट्स आप लोग एक बार वॉच कर लें। काफ़ी सवाल इन्हीं में से ही आपको आपकी परीक्षा में रिपीट आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो इसी वीडियो के नीचे आपको जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पार्ट्स की लिंक आपको मिल जाएगी। एक एक करके अभी से आप लोग सभी पार्ट्स वॉच करना आप लोग यहाँ पे शुरू कर दें, काफ़ी हेल्प आपकी एग्जाम के लिए हो जाएगी। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आगे और भी पार्ट्स आगे आपको मिलने वाली हैं, कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। MP NHM CHO हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों पहला जो सवाल आप सभी लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, in communication process response from receiver to sender is called. तो आप लोगों को बताना है कम्युनिकेशन की प्रोसेस में संचार की जो प्रक्रिया में रिस्पॉन्स जो पहुंचता है receiver to sender means receiver से सेंडर की तरफ, तो इस प्रक्रिया को यहाँ पे क्या बोला जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन से दे दिए गए मैसेज, एनकोडिंग, फीडबैक, कॉन्टेक्स्ट। तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। ये क्वेश्चन कम्युनिकेशन वाले पार्ट से आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है फीडबैक यहाँ पे रहेगा इस क्वेश्चन के हिसाब से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प यहाँ पे ये रहने वाला है। जब कभी भी रिस्पॉन्स रिसीवर से सेंडर की ओर पहुँचता है तो इसको दोस्तों फीडबैक बोला जाता है और ये कम्युनिकेशन की प्रोसेस में ये पॉसिबल होता है। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों अगला जो सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है, in a general ward the ratio of nurse and patient should be. तो आपको बताना है जनरल वार्ड में रेशियो यहाँ पे कितना रहता है नर्स और पेशेंट के के लिए। तो आपको विकल्प दे दिए गए one ratio three, one ratio ten, one ratio six, one ratio seven. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें।
तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है वन रेशियो सिक्स यहाँ पे रहने वाला है। आप सभी लोगों से पूछा गया था नर्स और पेशेंट का रेशियो, तो आप लोगों को ध्यान रखना है वन रेशियो सिक्स जो है इसका आंसर यहाँ पे ये रहने वाला है। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दोस्तों अगला जो सवाल आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, V D R L test is done for the diagnose of. तो वी डी आर एल टेस्ट जो है किसके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है डायग्नोस करने के लिए? आपको ऑप्शंस दे दिए गए हैं ट्यूबरक्लोसिस, डिप्थीरिया, सिफिल्स, टाइफाइड। तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है सिफिल्स यहाँ पे रहेगा और ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। सिफिल्स जो है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन ये रहता है और वी डी आर एल टेस्ट इसको डायग्नोस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसको जो है आप लोग याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला सवाल आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, increased uric acid level is found in. तो इंक्रीज्ड मीन्स बढ़ा हुआ जो यूरिक एसिड का लेवल है और ये अगर पाया जाता है तो कौन सी डिसीज़ यहाँ पे रहती है? तो यहाँ पे ऑप्शंस दे दिए गए Wilson's disease, rheumatic fever, Parkinson's disease, gout. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है गाउट यहाँ पे रहेगा और इसको आप लोग याद रखेंगे। इंक्रीज इंक्रीज जो यहाँ पे यूरिक एसिड का लेवल रहता है तो गाउट यहाँ पे ये इसमें ये पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही विकल्प ये रहेगा। अब बढ़ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला जो सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है हिस्टेरिया इज़ अ, तो आपको बताना है हिस्टेरिया जो है किस तरीके का डिसऑर्डर है। क्या ये मूड डिसऑर्डर है, क्या ये न्यूरोटिक डिसऑर्डर है, क्या ये साइकोटिक डिसऑर्डर है, क्या ये पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है? तो जल्दी से बता दें कमेंट बॉक्स में राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है न्यूरोटिक डिसऑर्डर यहाँ पे ये रहने वाला है। इस क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन नंबर जो बी है इसका ये सही विकल्प रहेगा, इसको आप लोग याद रखिएगा। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला जो सवाल आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, exchange of gases take place in. तो गैसेस का जो एक्सचेंज है मीन्स गैसेस का आदान प्रदान है ये कहाँ पे होता है? तो ऑप्शंस आपको दे दिए गए किडनी, लंग्स, लिवर, हार्ट। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दें राइट आंसर क्या रहेगा।
तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है लंग्स यहाँ पे रहेगा और ऑप्शन नंबर बी सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, तो उसको जो है आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों अगला सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा, पूछ लिया गया है, the chamber of heart which receives oxygenated blood from the lungs is the. आप सभी को बताना है हार्ट का कौन सा चैम्बर है, या फिर हम लोग कहें हार्ट का कौन सा ऐसा यहाँ पे हिस्सा है जो कि लंग्स से रिसीव करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को। तो आप लोगों को ऑप्शन से दे दिए गए left atrium, right atrium, left ventricle, right ventricle. तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में राइट आंसर टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है लेफ्ट एट्रियम यहाँ पर रहेगा और ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो दोस्तों देखिए अगला जो सवाल है पूछ लिया गया है, the first step in beginning any nursing procedure is to. तो आप लोगों से यहाँ पे पूछा जा रहा है Nursing की प्रक्रिया में पहला जो स्टेप है जो कि शुरुआती बिगिनिंग स्टेप है वो यहाँ पे क्या रहेगा। तो collect equipment, wash hands, provide privacy, put on gloves. तो जल्दी से आप सभी लोग जो है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है वॉश हैंड यहाँ पर रहेगा और ये पहला शुरुआती बिगिनिंग स्टेप है किसी भी Nursing प्रोसीजर का, तो उसको जो है आप लोग याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो अगला सवाल आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, the the best position for examining the rectum is. तो रेक्टम को एग्जामिन करने के लिए जो सबसे बेस्ट पोजीशन है वो कौन सी है? तो अलग-अलग पोजीशंस के नाम दे दिए गए हैं, prone, Sims, knee chest, lithotomy. तो जल्दी से आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है नी चेस्ट पोजीशन यहाँ पे रहेगा। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। रेक्टम को एग्जामिन करने के लिए नी चेस्ट पोजीशन यहाँ पे बेस्ट पोजीशन यहाँ पे रहेगी, तो इसको आप लोग याद रखिएगा। अब बढ़ जाते हैं अपने एक और सवाल की ओर।
तो दोस्तों अगला जो सवाल है पूछ लिया गया है, pulse rate above the normal rate is called. जब दोस्तों पल्स रेट जो है नॉर्मल रेट के अबव हो, ऊपर हो, तो इस स्थिति को क्या बोला जाता है? तो ऑप्शंस आपको दे दिए गए, टैकीपीनिया, हाइपरप्रेक्सिया, एरिथीमिया, टैकीकार्डिया। तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है टैकीकार्डिया यहाँ पे रहेगा और ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही विकल्प यहाँ पे ये रहने वाला है, तो उसको भी जो है आप लोग याद रखिएगा। अब दोस्तों कुछ इमेज वाले क्वेश्चन भी यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे कुछ इस तरीके का यहाँ पे डिवाइस देख रहे होंगे और ये इमेज आपको दे दी गई, आपको बताना है ये क्या चीज़ यहाँ पे रहेगी। तो आपको बताना है what is the name of this image. तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसको टाइप कर दें, राइट आंसर क्या रहेगा। तो दोस्तों आप सभी को बताना चाहता हूँ इसको चेस्ट रिट्रैक्टर यहाँ पे बोला जाता है और जब कभी भी इस तरीके के इमेज आप लोगों से पूछे जाए एग्जाम में तो आप लोग यही आंसर मार्क करना। और अब बढ़ जाते हैं अपने एक और अपने इसी तरीके के सवाल की ओर। तो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे एक और इमेज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आप सभी को पहचानना है कि इस इंस्ट्रूमेंट को क्या बोला जाता है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में राइट आंसर टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है मॉरिस रिट्रैक्टर इसको यहाँ पे बोला जाता है, तो उसको भी जो है आप लोग याद रखेंगे। अब दोस्तों बढ़ जाते हैं एक और इसी तरीके के सवाल की ओर। तो बिल्कुल आप सब लोग एक और अपनी स्क्रीन पे इमेज देख सकते हैं। जल्दी से आपको बताना है इस डिवाइस को क्या बोला जाता है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इस डिवाइस को ऑस्टियोटोम यहाँ पे बोला जाता है, तो ये भी जो है आप लोग याद रखिएगा। और ये इंपॉर्टेंट सवाल मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए। कुछ और यहाँ पे प्रश्न है इसी तरीके से यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे एक और इमेज देख सकते हैं। जल्दी से बता दें इस इक्विपमेंट को क्या बोला जाता है। कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो दोस्तों देखिए इसको स्किन हुक यहाँ पे बोला जाता है और इसको भी आप लोग याद रखिएगा। तो दोस्तों ये तो थे कुछ सवाल जो मैंने आपके साथ यहाँ पे Nursing के डिस्कस कर लिए, साथ ही साथ इमेज वाले क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पे कवर कर लिए। अब दोस्तों यहाँ पे बचते हैं जीके के सवाल, तो कुछ जनरल नॉलेज के सवाल भी यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं।
तो दोस्तों पहला सवाल जीके का जो यहाँ पे रहने वाला है, who wrote the book a suitable boy. तो अ सुटेबल बॉय जो नामक बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई? तो आपको ऑप्शंस दे दिए गए सलमान रुश्दी, अरुंधति रॉय, अमिताभ घोष, विक्रम सेठ। तो जल्दी से बता दें राइट आंसर क्या रहेगा, सुटेबल बॉय जो बुक है किसके द्वारा लिखी गई? तो दोस्तों देखिए बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इसका जो राइट आंसर है विक्रम सेठ यहाँ पे ये रहने वाला है। तो विक्रम सेठ द्वारा अ सुटेबल बॉय ये लिखी गई ये बुक, और इस राइटर के नाम को आप लोग याद रखेंगे। अब बढ़ जाते हैं एक और अपने सवाल की ओर। इसके बाद दोस्तों अगला जो सवाल आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा, which day celebrated as world ozone day. तो वर्ल्ड ओजोन डे ये कब मनाया जाता है? 9 जनवरी, तेईस जन तेईस जुलाई, 5 फरवरी, 16 सितंबर। तो जल्दी से बता दें वर्ल्ड ओजोन डे कब मनाया जाता है, कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वर्ल्ड जो ओजोन डे है सिक्सटीन सितंबर को ये मनाया जाता है और ये वाला जो ऑप्शन है इसका सही विकल्प ये रहेगा। अब बढ़ जाते हैं एक और सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला जो सवाल है मध्य प्रदेश से संबंधित यहाँ पर आएगा, पूछा जा रहा है who was the first chief justice of Madhya Pradesh high court. तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के पहले जो चीफ जस्टिस थे वो कौन से थे? तो आपको ऑप्शन से दे दिए गए justice mister M Hidayatullah, justice mister A K Mathur, justice mister Shivdayal P Srivastava, justice mister Ajay Manik Rao Khanwilkar. तो जल्दी से आप सब लोग कमेंट बॉक्स में बता दें। तो दोस्तों देखिए आप सभी को बताना चाहता हूँ मध्य प्रदेश के पहले जो चीफ जस्टिस थे हाई कोर्ट के, उनका नाम जस्टिस मिस्टर एम हिदायतुल्ला है और इस क्वेश्चन के हिसाब से पहले नंबर का ये जो विकल्प है इसका सही आंसर ये रहेगा, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अब बढ़ जाते हैं एक और सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला जो सवाल आप सभी लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है स्पोर्ट्स से संबंधित है, पूछ लिया गया है which country will host the 2028 summer Olympics games. तो 2028 के जो समर ओलंपिक जो गेम्स हैं ये कौन सा देश इसको होस्ट करेगा, कौन सा देश इसकी मेज़बानी करेगा? तो ऑप्शन दे दिए गए United States of America USA, Japan, France, Brazil. तो जल्दी से बता दें 2028 समर ओलंपिक गेम्स की कौन सा देश यहाँ पे मेज़बानी करने वाला है।
तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ही यहाँ पे रहेगा। यूएसए जो है 2028 के समर ओलंपिक गेम्स को मेज़बानी यहाँ पे करने वाला है, तो उसको आप लोग याद रखेंगे। एक और सवाल की ओर यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों अगला सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा, which among the following is the first national park of India. तो भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा था चारों ऑप्शन में से? तो देखिए बांदीपुर, कॉर्बेट, पेरियर और केवलादेव। तो आप सभी लोग इसका आंसर बता दें, पहला नेशनल पार्क भारत का कौन सा था? तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है कॉर्बेट यहाँ पर रहेगा। कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है और ये पहला नेशनल पार्क था आ, भारत का, तो ये आप लोग इसको याद रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है, सेकंड नंबर का ऑप्शन इसका सही विकल्प ये रहने वाला है। तो दोस्तों आज के इस अपडेट में मैंने आपके साथ Nursing के क्वेश्चन डिस्कस कर लिए, साथ ही साथ जीके के सवाल भी आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए और इमेज वाले जो सवाल पूछे जाते हैं तो ये भी मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर लिए। और इससे पहले वाले जितने भी पार्ट्स हैं आप सभी लोग एक बार उनको ज़रूर वॉच कर लें, ज़रूर उनको देख लें, क्योंकि काफ़ी सवाल इन्हीं पार्ट्स में से ही आपको आपकी परीक्षा में रिपीट आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो इसी वीडियो के नीचे जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पार्ट्स की लिंक आपको मिल जाएगी। एक एक करके अभी से आप लोग एग्ज़ाम की तैयारी शुरू करें, सभी पार्ट्स आप लोग अभी से देखना शुरू कर दें। और जितने भी कैंडिडेट्स को M P C H O दो हज़ार उन्नीस, M P C H O दो हज़ार बीस और M P C H O दो हज़ार इक्कीस, तो तीन साल के मेरे पास यहाँ पे क्वेश्चन पेपर अवेलेबल है। और ये टोटल जो है कुल मिला के छः क्वेश्चन पेपर मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल है। ये छः क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ फाइल अगर आप लोगों को चाहिए तो इसका जो अमाउंट है वन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे रहेगा। डेढ़ सौ रुपये में ये छः प्रीवियस M P C H O papers आप लोगों को मिल जाएंगे। किस तरीके के सवाल आप लोगों की पुरानी परीक्षा में कवर किए गए थे तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। कौन-कौन से टॉपिक्स आपके पूछे गए थे तो ये भी आप लोग इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। और काफ़ी सवाल जो है इन्हीं में से ही आपको रिपीट आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि Nursing के क्वेश्चन जो है बार-बार यहाँ पे रिपीट होते हैं, नए सवाल नहीं पूछे जाते हैं। तो इनकी प्रैक्टिस आप लोग यहाँ पे पहले से कर लें। कुछ भी अगर आप लोग पढ़ के नहीं जा रहे हैं तो ये छः क्वेश्चन पेपर सबसे पहले आप लोग पढ़ के चले जाएँ। तो आप सभी लोगों को अगर ये छः क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो हमारा जो चैनल का व्हाट्सएप नंबर है seven four one double five four three six five nine, ये चैनल का हमारा व्हाट्सएप नंबर है। व्हाट्सएप पे आप लोग हमें मैसेज कर दें, वन फिफ्टी रुपीज़ का आप लोग ऐसे पेमेंट कर देंगे, तुरंत आप लोगों को ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे, आंसर्स के साथ ये आपको क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप लोग अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये अपडेट आपको कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लें, कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे ना छूटे। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश N H M C H O हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.